हेलो फ्रेंड्स आप सभी को MD टेक्निकल वर्ड में स्वागत हैं आप मेरे वीडियो पहली बार देख रहे हैं अभी देख मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस लाल वाले बटन को दबा कर सब्सक्राइब किजिए और बेल लाकें को दबाना मत भूलेगा तकि जब भी मैं अपनीव ब्यूडियो अपलोड करो सबसे पहले आप तक पहुँश सकते हैं तो चलिए फ्रेंड्स के महत्पूटर के महत्वपूर्णय क्यस्चेन्स बताने बारा है यह विए क्यास्चेन्स बेसिक कंप्यूटर के हैं जो फंडामेंटल और कंप्यूटर से है रिकमेंड फॉर अल्ल कॉम्प्टेटिव एक्जाम अल्सो यह क्वेस्टन्स अल्ल कॉम्प्टेटिव एक्जाम के लिये हैं फॉलो ऑन फेस्बुक, यूटूब, इस्टाग्राम, ट्विटर, एम्ली, टेक्निकल वर्ल्ड आप मुझे इनसफर फॉलो कर सकते हैं चलिए आज की इस वीडियो का पहला क्वेस्टन्स अन स्क्रीन वाट डू यू कॉल और सिंगल पॉइंट अन कॉम्प्टूटर स्क्रीन कॉम्प्टूटर की स्क्रीन पर जो पॉइंट होता है हम उससे क्या बोलते हैं अज नेक्स्ट क्वेस्टन्स अन कम्प्टूटर और डीवलोप्ट द्यूरिंट फर्स जनरेशन कम्प्ट्र कब डिवलोप्ट किय गय थे at the right answer 1942-1955 first generation computer 1942-1955 में डेपलोप किये गए थे next questions second generation computer were developed during second generation computer कब डेपलोप किये गए थे at the right answer B 1955-1964 second generation computer 1955-1964 में डेपलोप किये गए थे next questions third generation computer were developed during third generation computer कब डेपलोप किये गए थे at the right answer C 1964-1975 में डेपलोप किये गए थे third generation computer next questions fourth generation computer were developed during fourth generation computer कब डेपलोप किये गए थे at the right answer a 1975-1989 fourth generation computer 1975-1989 में डेपलोप किये गए थे fifth generation computer were developed during fifth generation computer कब डेपलोप किये गए थे at the right answer 1989 और टुडे fifth generation computer 1989 में डेपलोप किये गए थे जो अभी तक चल रहा है अगर आप इसका पीडिएफ डाउनलोप करना चाहते हैं तो मेरे डिस्क्रिप्शन में जाकर इसका पीडिएफ लिंक दिया हुआ है उसे डाउनलोप कर सकते हैं चलिए नेक्स क्वेस्टन की और चलते हैं the first generation computer used for circuit and for memory first generation computer में किस चीज का यूज किया गया था at the right answer B vacuum tube magnetic drum first generation computer vacuum tube और magnetic drum पर चलता था चलिए नेक्स क्वेस्टन की और the second generation used for circuit second generation computer में क्या यूज किया गया था second generation computer में क्या यूज किया गया था at the right answer A transistor second generation computer में transistor का उप्योग किया गया था चलिए नेक्स क्वेस्टन क्योग यूज किया गया था are used in their generation computer instead for transistor third generation computer में किस चीज का यूज किया गया था at the right answer C integrate circuit का यूज किया गया था third generation computer में चलिए नेक्स क्वेस्टन क्योग यूज किया गया था in 4th generation computer 4th generation computer में किस चीज का उप्योग किया गया था 4th generation computer में हाइज स्पीड कंप्यूटर माइक्रो प्रसेसर का प्यूट किया गया था at the right answer A आज की इस व्यूडियो में इतना है थैंक इस वेरी मच्च